हेलो फ्रेंड तो आज हम ताज़ी फ्रेश मेथी से ऐसी रेसिपी बनाएँगे जो खाने में स्वादिष्ट और हेल्दी बनाने में एकदम आसान होगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो देख लेते हैं कैसे बनता है। तो हम 500 ग्राम मेथी को अच्छी तरह से डंठल निकाल कर धुल कर बारीक बारीक काट कर ले लिए हैं। तो अब हम इसमें बेसन डालेंगे। खाने वाले चम्मच से आठ चम्मच बेसन डालेंगे। आप चाहे तो छोटी वाली कटोरी से एक कटोरी डाल सकते हैं। तो हम आठ चम्मच बेसन डाल दिए हैं फ्रेंड। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। कलर आने के लिए हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर, वन फोर टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब हम सबको अच्छी तरह से मिलाएँगे। पानी अभी हम नहीं डालेंगे, जब पानी का ज़रूरत पड़ेगा तब हल्का हल्का डालेंगे, क्योंकि मेथी में भी पानी होता है। तो इस तरीके से हाथों से अच्छी तरह से मिलाते जाना है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें हल्का सा पानी डालेंगे। ये सब्ज़ी फ्रेंड बहुत ही हेल्दी बनकर तैयार होता है और एकदम आसान तरीके से बनाएँगे। तो आठ चम्मच बेसन हम पहले डाले थे, दो चम्मच अभी डाल देते हैं और फिर से अच्छी तरह से मिला लेना है इस तरीके से। एक दो चम्मच के करीब पानी यूज़ किए हैं हम। अब हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, अब हम अच्छी तरह से ऐसे ही मिला लेंगे। फ्रेंड, हम टोटल दस चम्मच बेसन यूज़ किए हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, अच्छी तरह से मिल गया है सारे सामग्री। डो परफेक्ट तैयार हो गया है। तो अब हम एक प्लेट लेंगे सब्जी को सेट करने के लिए। इसमें हम हल्का सा रिफाइन ऑयल लगाकर ग्रीस कर लेंगे ताकि ये चिपकेगा नहीं इसमें। अब हम इस तरीके से सेट कर लेंगे इसमें। तो फ्रेंड, हम अच्छी तरह से सेट कर लिए हैं प्लेट में, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसको स्टीम करेंगे। तो चलिए गैस की ओर चलते हैं। इधर कढ़ाई लिए हैं, इसमें हम टू टेबल स्पून सरसों तेल डाले हैं। सरसों तेल में सब्जी का टेस्ट अच्छे होते हैं फ्रेंड। तो हम एकदम झटपट आसान तरीके से सब्जी बना रहे हैं। ग्रेवी के मसाले के साथ साथ हम सब्जी को भी स्टीम कर लेंगे।
तो तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। तो वन टीस्पून जीरा डालेंगे, दो तीन तेज़पात डालेंगे, आठ दस कली लहसुन का डालेंगे, एक टुकड़ा अदरक को छोटे छोटे टुकड़े में काट कर डाल देंगे, दो हरी मिर्ची, चार प्याज को मोटे मोटे पीसेस में काट कर डाल देंगे और चार टमाटर को, एक प्याज को चार टुकड़े में काट कर डाले हैं और टमाटर को भी चार टुकड़े किए हैं। एक बार इस तरीके से मिला लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, एक गिलास पानी डालेंगे, एक बार मिला लेंगे। उसके बाद हम ऊपर से स्टीम करेंगे सब्जी को, रख देंगे इसके ऊपर से प्लेट। उसके बाद ढक कर छः सात मिनट तक पकाएंगे हाई फ्लेम में। छः सात मिनट हो गया है फ्रेंड, आप देख सकते हैं सब्जी अच्छी तरह से सेट हो गया है, स्टीम हो गया है। तो अब हम इसको हटा लेते हैं कोई कपड़ा की सहायता से। आप देख सकते हैं टमाटर प्याज सभी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है फ्रेंड। तो आप इसे पोटैटो मैशर से मैश कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम मैश कर लेंगे। एकदम आसान तरीका है फ्रेंड ग्रेवी तैयार करने का। ना बारीक प्याज काटना, ना टमाटर, ना पीसना, कोई झंझट नहीं है। तो फ्रेंड आपको अगर हमारे वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो हम अच्छी तरह से मैश कर लिए हैं। तो अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर डालेंगे, वन फोर टी स्पून गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे। उसके बाद सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड, मसाला हमारा अभी ही तैयार हो गया है। एकदम आसान तरीका है फ्रेंड। तो आप एक बार इस तरीके से सब्जी बनाकर देखें। तो ढककर एक दो मिनट तक पकाएंगे। एक दो मिनट हो गया है फ्रेंड, अच्छी तरह से सारे मसाले पक गए हैं। तो अब हम इसमें दूध का ताज़ी फ्रेश मलाई डालेंगे। चार चम्मच मलाई है, इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। उसके बाद डालेंगे मलाई। फ्रेंड ताज़ा ही लेना है।
एक दो दिन का मलाई अगर फ्रिज में रखा हुआ है तो ले सकते हैं। अच्छी तरह से मिला लेने के बाद डाल देंगे और चलाते जाएँगे। एक दो चम्मच के करीब पानी डाल देंगे जो कटोरा में मलाई लगा हुआ है उसको भी इस तरीके से मिला लेंगे। मलाई डालने से एकदम स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर तैयार होता है, एकदम क्रीमी टेक्सचर में। तो फ्रेंड, आप एक बार इस तरीके से मेथी की नई रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। तो ढक कर एक दो मिनट तक पकने देंगे। इधर हमारा सब्ज़ी ठंडा हो गया है तो अब हम इसको अपने मनपसंद अनुसार शेप में काट लेंगे, छोटे बड़े जैसे भी काटना है। तो हम यहाँ पनीर के जैसा काट रहे हैं फ्रेंड, आप देख सकते हैं। आप एक बार इस सब्ज़ी को बनाकर खाएँगे तो इसके स्वाद के दीवाने हो जाएँगे फ्रेंड। तो हम काट लिए हैं तो इस तरीके से चाकू की सहायता से निकाल लेना है पीसेस, आप देख सकते हैं कितने आसानी से निकल रहा है, कितने अच्छे सेट हो गया है बर्फ़ी के जैसा। तो इसी तरह से हम सारे पीसेस को निकाल लेंगे फ्रेंड। इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं हल्का सा तड़का लगाकर नाश्ते में, ये बहुत स्वादिष्ट लगता है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे देखने में लग रहा है। तो फ्रेंड, हम सारे पीसेस को निकाल लिए हैं। तो चलिए फ्रेंड, कढ़ाई की ओर चलते हैं, मसाले को देख लेते हैं। मसाला अच्छी तरह से पक गया है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें मेथी के टेस्ट को बैलेंस में रखने के लिए एक चम्मच चीनी डालेंगे। इससे बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेंगे, एकदम स्वादिष्ट शाही पनीर जैसा टेस्ट आएगा फ्रेंड। तो एक चम्मच हम चीनी को डाल दिए हैं और चलाते हुए एक मिनट तक पकाएँगे बिना ढके। एक मिनट तक हम पका लिए हैं, मसाले को अच्छी तरह से पक गया है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, कम ज़्यादा। हम यहाँ दो गिलास के करीब पानी ऐड किए हैं। तो अच्छी तरह से मिला लेंगे मसाले को, ढक कर एक उबाल आने तक पकाएँगे। तो मसाले में एक उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें मेथी वाले पीसेस को डाल देंगे इस तरीके से। एक बार मिला लेंगे, ढक कर दो तीन मिनट तक पकने देंगे। दो तीन मिनट हो गया है फ्रेंड, सब्जी अच्छी तरह से पक गया है। आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस दिख रहा है। तो अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, एक बार मिला लेंगे इस तरीके से। उसके बाद गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे, ढक कर पाँच मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। पाँच मिनट हो गया है फ्रेंड, तो आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस मेथी की अनोखी रेसिपी बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं फ्रेंड।
वाह, आप देख सकते हैं कितना यम्मी दिख रहा है। जितना यम्मी ये देखने में लग रहा है फ्रेंड, खाने में कहीं इससे ज़्यादा टेस्टी है। तो उम्मीद करेंगे फ्रेंड कि आपको मेथी की न्यू तरीके की सब्ज़ी की रेसिपी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा फ्रेंड तो अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस दिख रहा है मेथी की नए तरीके की सब्ज़ी। आपको हम एक उठा कर दिखाते हैं, आप देख सकते हैं इसके पीसेस। तो आप इस सब्ज़ी को रोटी, चावल, पूड़ी, पराठे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।